प्रीमियर प्रो एक वीडियो एडिटिंग सॉफ्टेयर है जिसके माध्यम से आप वीडियो को एडिट कर सकती हैं हलाकि यहाँ पर आडियो के बहुत ज़्यदा टूल्स नहीं हैं तो अगर आप भी यह सब जानना चाहते हैं तो आप सुरू से लेकर लाश्ट तक हमारी इस वीडियो को जरूर देखें मेरा नाम है सुबह मगरबाल और आप देख रहे हैं साइबर बाबा यूटूब चैनल सुपरेंट इसे थोड़ा सा अच्छे से समझने के लिए हम चलेंगे सीधा लैप्टॉप स्क्रीन की दरब यहाँ पर आप देखेंगे हमने इस फाइल को इंपोर्ट किया है एक बार हमें से प्ले करते हैं कोच इस तरह की क्लिप को हमने यहाँ पर इंपोर्ट किया है सबसे पहले हम इसकी कॉपी लियर बनाते हैं तो यहाँ पर हमने एक duplicate layer को बनाया हुआ है अब सबसे पहले आपको करना क्या है यहाँ पर आप देखेंगे आपको audio effect का एक option दिखाई देता है audio effect में आपको जाना है amplify वाले option पर यहाँ से आपको इसे drag and drop करना है तो यहाँ पर हमने कुछ इस तरीके से इसे drop किया है अब हम चलेंगे effect control पर और यहाँ से हम इस audio layer को select करेंगे amplify का आपको option दिखाई देता है यहाँ से आपको edit बटन पर click करना है और इसकी जो value है देखिए अगर आपको लगता है कि आपके audio में sound कम है आप extra sound add करना चाहते हैं तो यहाँ से आप उसे increase भी कर सकते है अगर आपको लगता है कि sound को ज़ादा है तो यहाँ से आप उसे कम भी कर सकते है हमारी किसमें minus 3 dB cut हम use करते हैं हम यहाँ से इसे close करते हैं इसके बाद यहाँ पर हम बात करेंगे base की तो यहाँ पर हमको अपनी audio में base को भी add करना है हम base को drag and drop करते हैं यहाँ पर आप देखेंगे effect आज चुका है base की जो value है यहाँ से हम select करेंगे 10 dB तो यहाँ पर हमने base की value को 10 dB select किया है इसके बाद हम जो next effect use करेंगे वो का denoise simply आपको denoise को drag and drop करना है यहाँ से हम denoise पर heavy noise reduction को use करते हैं बट आपको अपने case में देखना है अगर आपकी audio में ज़्यादा noise नहीं है तो आप light noise reduction को भी use कर सकते हैं यहाँ पर हमने amplify को use किया, base को use किया और denoise को use किया next यहाँ पर आता है mastering simply आपको mastering को drag and drop करना है mastering में आपको edit वाले section पर जाना है और यहाँ से आपको select करना है subtle clarity आप चाहें तो आप producer को या फिर अपनी requirement के अनुसार भी preset को set कर सकते हैं मैं मुश्टलिक इसमें इसी preset को use करता हूँ तो यहाँ पर हम इसी को use करेंगे last यहाँ पर जो आता है वहाँ आता है travel सबसे पहले हम इस audio को play करेंगे अब हम प्ले करेंगे edit audio को ओके गाइस तो अभी यहाँ पर हमारी recording हो रही है यह 200dk internal microphone से हो रही है अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो sound है हमारी first audio का यह आपको थोड़ा सा down मिलेगा क्योंकि हमने minus 3db पर इसे down किया है base यहाँ पर आपको देखने मिलेगा जो कि हमने 10db किया है बट आपको अपनी requirement के अंसार इसे select करना है अगर आप sound को तेज चाहते हैं तो आप इसे increase भी कर सकते हैं अगर आप कम चाहते हैं तो आप इसे decrease भी कर सकते हैं audio को आप किस तरह बनाना चाहती है वह depend करेगा आपकी उपर हलाकि इन tools को मैं use करता हूं तो एक बार आप भी आए और उन effects को जरूर यूज़ करें उम्मीद करता हूँ आपको अमारी ये वीडियो अच्छी लगी होगी अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो आप इसे like जरूर करें चैनल पर new है तो मैं आपसे request करूँगा कि आप इस चैनल को subscribe भी करें एक नई वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी तब तक के ल अर बाबाद